अफ्रीकी सवाना क्षेत्र में खुद को बचाकर रखना कोई आसान काम नहीं है। स्थानीय निवासियों के लिए भी ये क्षेत्र उतना ही मुश्किलों भरा है जितना कि वहां के जानवरों के लिए। लेकिन गर्म अफ्रीका फिर भी बहुत सारे बड़े प्रीडेटर्स का घर है। ऐसे प्रीडेटर्स जो विपरीत परिस्थितियों में भी अपने हंटिंग स्किल्स को बदलते रहते हैं ताकि वो किसी और जीव का शिकार बनने से बच सकें और ताकत के बल पर अपने लिए शिकार ढूंढने में महारत हासिल कर सकें। आज हम जिस जानवर के बारे में बात करने वाले हैं उसके अंदर भी कुछ ऐसी ही काबिलियत पाई जाती है। शार्प फैंग्स और निडर स्वभाव इस जीव को टॉप प्रीडेटर से बचने में माहिर बनाती है। इनसे मिलिए, ये हैं वॉर्थॉग्स। हालांकि ये जीव शेर जैसी ताकत और दहाड़ के मालिक नहीं है, लेकिन प्रकृति ने इनको तेज दांत और मजबूत पंजों से नवाजा है। जंगल की दुनिया में हर जानवर के पास एक खास हथियार होता है, फिर चाहे वो कमजोर हो या फिर तेज शिकारी। आज के वीडियो में वॉर्थॉग्स की कुछ दिलचस्प फाइटिंग मोमेंट्स आपको दिखाएंगे जिसे लोगों ने कैमरे में कैद करने में कामयाबी हासिल की है। तो चलिए शुरू करते हैं। जंगल की दुनिया में वॉर्थॉग्स को नेवलों के प्रति उनकी दोस्ती और कीचड़ के स्वभाव के लिए जाना जाता है। ये बेहद ही अनप्रिडिक्टेबल जानवर कहलाए जाते हैं जो किसी भी बात पर गुस्सा होकर अपने ओपोनेंट पर चार्ज हो जाते हैं। पिग फैमिली से ताल्लुक रखने वाले ये जीव काफी कुछ वाइल्ड बोर्स की तरह दिखाई देते हैं। एक टोन्ड बॉडी, फ्लैट सर और सींग जैसे विशाल दांतों के साथ वॉर्थॉग्स लंबाई में 1.5 मीटर तक बढ़ते हैं और इनकी लंबाई 70 सेंटीमीटर तक पाई जाती है। एक कॉमन मेल वॉर्थॉग्स 60 से 150 केजी के होते हैं, जबकि इस प्रजाति में मादा 45 से 75 किलोग्राम तक पाई जाती है। वॉर्थॉग को ये नाम उनके चेहरे के किनारे पर उगे हुए शार्प what से मिला है, जो लड़ाई में उनकी रक्षा करने में एक बड़ी भूमिका निभाते हैं। एक शानदार शरीर के साथ इस जीव के पास लंबी टांगें और पतली पूंछ होती है। शार्प टस्क और अजीबोगरीब बालों वाले ये जानवर एक सामाजिक प्राणी है जो अक्सर 4 से 16 सदस्य के झुंड में रहना पसंद करते हैं। इस झुंड में ज्यादातर मादा और बच्चे साथ रहते हैं, जबकि मेल्स हमेशा अकेले रहना ही पसंद करते हैं। हालांकि इनके पास नुकीले दांत होते हैं, लेकिन वॉर्थॉग्स ओमनिवोरस होते हैं। ये जीव छोटे कीड़े और लार्वा को ही खाते हैं, लेकिन मुख्य रूप से इन्हें घास और पेड़ों की जड़ें खाते हुए पाया जाता है। इसके अलावा इनमें दूसरे विशाल जानवरों के प्रति काफी एग्रेशन देखने को मिलता है। वॉर्थॉग्स का सबसे खास फीचर है कि ये जीव बेहतरीन डिगर्स होते हैं, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि ये खुद अपने लिए बिल नहीं बनाते, बल्कि दूसरे जानवरों के बरोस को चुरा कर ये वहीं रहना पसंद करते हैं। रात ये बिल में गुजारते हैं और अक्सर दिन में अच्छे भोजन की तलाश में निकलते हैं। वॉर्थॉग्स की सबसे बड़ी कमजोरी है इनकी विजन, लेकिन इनके सुनने और सूंघने की शक्ति काफी तेज है। इस ताकत के बल पर जंगल में ये जीव दूर से ही अपने भोजन की महक को जान लेते हैं। हालांकि इसके शरीर की बनावट देखने में काफी खराब लगती है, लेकिन इसी शरीर के चलते वॉर्थॉग्स अफ्रीका की गर्मी को झेलने का दम रखते हैं। तापमान में हुई बढ़ोतरी का वॉर्थॉग्स पर कोई असर नहीं पड़ता। ये जीव गर्मी में बिना पानी के भी सर्वाइव करने में सक्षम है।
दरअसल इसका शरीर काफी एडेप्टेबल होता है और शुष्क मौसम में भी बिना पानी के कई महीनों तक जीवित रहने की क्षमता रखता है। हालांकि सूखा जैसे प्राकृतिक आपदाएं इन जीवों के लिए भी विनाशकारी होती हैं। ऐसी स्थिति में अपनी त्वचा को धूप से और पैरासाइट से बचाने के लिए ये जीव मिट्टी में रोल करना पसंद करते हैं और अगर इन्हें आसपास पानी के सोर्स का अंदेशा होता है तो ये गड्ढा खोदकर उस स्रोत तक जरूर पहुंच जाते हैं। वॉर्थॉग्स को अक्सर अपना ज्यादातर समय मिट्टी और कीचड़ में नहाते हुए देखा जाता है। ये ऐसा इसलिए करते हैं ताकि पैरासाइट से बच सकें। इसके अलावा ये खुद के शरीर को ठंडा करने के लिए भी ऐसा करते हैं। देखा जाए तो इन जीवों का जीवन काफी साधारण होता है, लेकिन इसे मुश्किल बनाने का काम प्रीडेटर्स करते हैं, जो वॉर्थॉग्स को सबसे लजीज पकवान के रूप में देखते हैं। जंगल की दुनिया में शेर, तेंदुए, चीता, हाइना, जंगली कुत्ते और मगरमच्छ जैसे कई शिकारी इनको अपना निशाना बनाते हैं। यहाँ तक कि बड़े ईगल की नजर भी बेबी वॉर्थॉग्स के शिकार पर रहती है। ऐसे में खुद के बच्चे को बचाने के लिए मादा वॉर्थॉग्स कभी कभार काफी एग्रेशन मूड में आ जाती है और टस्क की मदद से बाकी शिकारियों को कभी कभी बुरी तरह घायल करने में कामयाब हो जाती है। शिकार की बात करें तो वॉर्थॉग्स को सबसे ज्यादा खतरा होता है फूड चेन के टॉप प्रीडेटर्स यानी कि शेर, चीता और बाघ जैसे जानवरों से, जिनके शिकार करने की रणनीतियां काफी तेज तरार होती हैं। ऐसे शिकारियों से उलझना और जीत पाना वॉर्थॉग्स के लिए काफी मुश्किल हो जाता है। जैसे ही शेर वॉर्थॉग्स को अपना निशाना बनाते हैं, इस नन्हे जीव को घुटने टेकने में केवल कुछ ही सेकंड्स का समय लगता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इन जीवों को कम आंका जा सकता है। एक्चुअली वॉर्थॉग्स के पास काफी लंबे फैक्स होते हैं, जिसका वार काफी गंभीर होता है। जिस भी जीव के शरीर में ये अपने दांत घुसाता है उसे गंभीर चोट आती है। इसलिए कभी कभी हालात हाथ में न होने पर शेरनी को भी दुम दबाकर भागना पड़ता है, जैसा कि इस क्लिप में हो रहा है। खैर, ये तो वो स्थिति है जब ये जानवर अपने प्रीडेटर से टकराते हैं। ऐसे ही आपको कुछ और क्लिप्स दिखाते हैं जहां वॉर्थॉग्स अपनी रक्षा करने के लिए भी शेरनी से उलझ जाते हैं और उन्हें भागने पर मजबूर कर देते हैं। दरअसल वॉर्थॉग्स को जंगल में बड़े प्रीडेटर से पंगे लेते कभी नहीं देखा जाता। एग्रेसिव स्वभाव के बाद भी ये जीव खुद मुश्किलों में पड़ने की कोशिश नहीं करते। अब जरा इस क्लिप को देखिए जहां वॉर्थॉग्स गलती से वाइल्ड डॉग्स के रास्ते आ जाता है, लेकिन अकेले होने की वजह से ये जानता है कि ऐसी स्थिति में कुत्तों के झुंड से लड़ना समझदारी नहीं है, इसलिए वो इनसे लड़ने की बजाय वापस अपने रास्ते लौट जाने की बुद्धिमानी करता है। हालांकि कुत्तों का झुंड इसके पीछे जरूर आता है, लेकिन ये खुद को बचाने में सफल हो जाता है। एक भारी भरकम शरीर के साथ भी वॉर्थॉग्स 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ने का दम रखते हैं। इनकी ये रफ्तार केवल छोटी दूरी के लिए नहीं है, बल्कि इसी रफ्तार से ये कई मील तक दौड़ सकते हैं। जब कभी कोई भूखा चीता इन पर हमला करता है तो इनके बचने की कोई उम्मीद नहीं रहती, क्योंकि एक चीता इनसे दुगनी तेज रफ्तार से दौड़ने की ताकत रखता है। इस क्लिप में आप देख सकते हैं कि कैसे चीता कुछ ही सेकंड्स में वॉर्थॉग को पकड़ लेता है, लेकिन लड़ाई में हमेशा जीत चीते की हो ऐसा जरूरी नहीं है। हालांकि चीता रफ्तार में बाकी जानवरों को मात दे सकते हैं, लेकिन वॉर्थॉग्स कभी कभी लड़ाई में बचने के लिए एक अलग रणनीति अपनाते हैं। अब जरा इस क्लिप को देखिए जहां वॉर्थॉग का पीछा करते हुए चीता उससे आगे निकल जाता है, लेकिन वॉर्थॉग खुद को बचाने के लिए रास्ता बदलने की चाल चलता है।
ऐसे में चीता भी असमंजस से पड़ जाता है और मौका देखते ही warthog अपने रास्ते निकल जाता है। अब चलिए एक और क्लिप दिखाते हैं जहां warthog खुद की रक्षा के लिए तेंदुए पर हमला करते दिखाई दे रहा है। इस क्लिप में तेंदुआ warthog को अपना भोजन बनाने के लिए उस पर पीछे से वार करता है, लेकिन इस जीव का गुस्सा सातवें आसमान पर होता है, इसलिए वो अपने फैंग से तेंदुए पर चार्ज करता है और उसे हवा में उछाल देता है। हालांकि warthogs को बड़े प्रीडेटर से लड़ते हुए काफी कम ही देखा जाता है। चलिए अब आपको तेंदुए और warthog के बीच हुई कुछ खास बैटल ऑफ्स दिखाते हैं, जहां warthogs तेंदुए पर भारी पड़ते नजर आते हैं। इस क्लिप में warthog तेजी से भागते हुए तेंदुए पर इसलिए हमला कर रहा है क्योंकि उसके मुंह में warthog का बच्चा है और एक मां अपने बच्चे को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। warthog का वार तेंदुए को हवा में टॉस कर देता है, लेकिन ये जीव इतनी आसानी से अपने शिकार को नहीं छोड़ता और एक सटे हुए पेड़ पर जाकर बैठ जाता है। ऐसी और भी कई क्लिप्स हमें देखने को मिलती हैं जहां बच्चे को लेकर warthogs चीते के पीछे ही पड़ जाते हैं और उन पर अपने फैंग से चार्ज करते हैं। ऐसे ही एक और क्लिप में तेंदुए और warthog के बीच आर पार की लड़ाई चल रही है। जो लोग warthog को कम आंकते हैं, ये लड़ाई देखने के बाद उनका विचार जरूर बदल सकता है। जैसा कि हमने बताया कि इस जीव में बेहद गुस्सा भरा होता है और इसीलिए ये छोटे जानवरों पर भी बरस पड़ते हैं। इस वीडियो में warthog एक बंदर से लड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि छेड़ने की शुरुआत बंदर ने की, लेकिन जब warthog गुस्से में होते हैं तो वो पूरी ताकत के साथ लड़ते हैं। जैसा कि इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे ये बंदर पर ताबड़तोड़ हमला कर रहा है। Honey badger. दोस्तों, हनी बैजर एक बहुत ही ताकतवर और आक्रामक शिकारी है जो बड़े जीव से भिड़ने में भी नहीं डरते, लेकिन इस क्लिप में वो एक warthog से पिटता नजर आ रहा है। गुस्से की वजह से हनी बैजर warthog के बरों में घुसने की कोशिश करता है, जिस पर यह जीव बवाल काट देता है। हालांकि warthog इतने फ्रेंडली जीव नहीं है, लेकिन हमें इनके और नेवले के बीच एक रिश्ता देखने को मिलता है और ये रिश्ता दोस्ती नहीं बल्कि आपसी साझेदारी का है। दरअसल नेवले वॉर्थॉग्स के शरीर से पैरासाइट्स निकालकर खाने का काम करते हैं। ये पैरासाइट्स मोंगूस के शरीर को बहुत सारा प्रोटीन देते हैं और वॉर्थॉग्स को आराम, इसलिए इन दोनों के बीच एक साझेदारी देखने को मिलती है। तो दोस्तों, ये थी वॉर्थॉग्स के कुछ हिडन फीचर्स और इंटरेस्टिंग बैटल ऑफ्स जो हमें इसके बारे में बहुत कुछ बताती है और ये भी बताती है कि सुअर की प्रजाति से संबंध रखने के बाद भी ये जीव खुद के लिए लड़ना जानता है। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से जानवर पर चाहिए कमेंट करके जरूर बताइए और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला या फिर इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे ज़रूर शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ आप मिस ना करें। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।